Hello student, welcome again in my new class. तो स्टूडेंट, जैसे आपको याद होगा पिछली वीडियो में हमने 14 चैप्टर का जो 14.4 एक्सरसाइज है उसमें फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले आपको उस वीडियो को देखना चाहिए, क्योंकि उसमें मैंने इंट्रोडक्शन भी किया है और साथ में फर्स्ट क्वेश्चन भी सॉल्व किया है। अब हम एक्सरसाइज का जो है सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन दोनों लगभग सेम है, सिर्फ जो terms हैं वो अलग दी हुई है। तो इसमें भी हम देखते हैं, पहले हमें मीन फाइंड करना है, फिर मीडियन और उसके बाद mode. तो चलिए मीन से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मीन, तो जब आप मीन स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले उसका फॉर्मूला लिखना है, क्योंकि फॉर्मूले के भी मार्क्स होते हैं। तो सम ऑफ ऑल टर्म, terms की जगह आप observation भी लिख सकते हैं और अपॉन में करेंगे नंबर ऑफ टर्म, यानी कि कितने terms हैं वो लिखने हैं आपने। अब फॉर्मूले के बाद हम इसको, अब इसमें टोटल जो हमारे टर्म है उनको सबको प्लस करके लिखेंगे। अब स्टूडेंट, मैंने पिछले भी वीडियो में आपको बताया था, देखिए हमारे पास काफ़ी टर्म है, लगभग 15, तो 15 टर्म को प्लस करके लिखना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो इसके लिए दूसरा तरीका ये है कि आप पहले जो तीन टर्म है उसको प्लस करके लिख लीजिए, 41, 39 एंड 48। उसके बाद इस तरह से लास्ट का टर्म लिख लीजिए। लास्ट का टर्म हमारे पास 60, 60 है और अपॉन में हम करेंगे तो हमारे टोटल टर्म जो है वो है 15। तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कि शॉर्ट टाइप मेथड हो जाता है, लेकिन आपने करना क्या है कि सम सबका करना है, सबको जोड़ के ही लिखना है। ऐसे नहीं कि सिर्फ इन्हीं को जोड़ के लिख देना है, सभी को जोड़ के लिखना है। अब अगर हम इनका प्लस करेंगे तो हमारे पास आंसर आता है 822 और बाय आएगा 15। तो 822 अगर आप इनको काउंट करेंगे तो 822 बाई 15 आ जाएगा। अब इसको आप डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करके हमारा आंसर आता है 54.8। आप डिवाइड करके देख सकते हैं। तो ये हमारा मीन हो गया। चलिए ये पहला पार्ट सोल्व हो गया। अब इसके बाद दूसरा पार्ट देखते हैं। तो, तो स्टूडेंट सेकंड पार्ट में हमें क्या करना है, सेकंड पार्ट मीडियन, मीडियन निकालना है। तो पहले मीडियन लिखते हैं और मीडियन का फॉर्मूला लिखते हैं। लेकिन जैसे आप जानते हैं कि मीडियन का फॉर्मूला डिपेंड करता है नंबर ऑफ टर्म पे, हमारे पास कितने टर्म है। तो हमारे पास यहाँ टर्म है 15। तो सबसे पहले हमें इसे असेंडिंग ऑर्डर में लिखना होगा, जितने भी हमारे terms हैं। तो पहले असेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं इसको। तो इन असेंडिंग ऑर्डर। तो असेंडिंग ऑर्डर में अगर हम इसको लिखते हैं तो हमारा नंबर आता है thirty nine, forty, forty, forty one, forty two, forty six, forty eight, fifty two. Fifty two जो है वो फोर टाइम्स है, तो फोर टाइम्स फिफ्टी टू, उसके बाद fifty four, after that sixty, sixty two and ninety six, ninety eight. तो ये हमारे फिफ्टीन टर्म हो गए जो कि हमने असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिए। आप इसको आगे सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले टर्म हमारे पास फिफ्टीन है तो हम क्या लिखेंगे, here we have fifteen term. तो फिफ्टीन क्या हुआ, ओड नंबर। तो ओड नंबर होता है तो ओड नंबर के लिए हमारा जो फार्मूला है वो देखते हैं, मीडियन। तो इसके लिए हमारा जो फार्मूला है वो क्या आएगा, एन बाय टू और टी एच। अब इसमें हम क्या करेंगे, plus one, plus one T H लगाएंगे साथ में। अब देखिए स्टूडेंट, मीडियन का मीनिंग क्या होता है। मीडियन का मीनिंग होता है बीच का जो टर्म होता है, सबसे बीच में, मिडिल में जो हमारा टर्म होता है, तो वो निकालने। अगर हमारे पास फिफ्टीन से फिफ्टीन टर्म है तो हमें बीस का टर्म निकालना है। तो इसको थोड़ा पहले समझ लेते हैं। आप सपोज कीजिए, मान लीजिए हमारे पास नंबर है one two three four five six seven. तो अगर इसमें देखें आप तो तीन टर्म हमारे इधर बनते हैं और तीन टर्म इधर बनते हैं, तो ईजिली हमारा नंबर फोर, यही मीडियन होता है। इसलिए हम क्या करते हैं, तो जो हमारा एन होता है, n plus one by two, तो इस तरह से करते हैं। तो टोटल नंबर मान लीजिए हमारे यहाँ पे सात है, तो सेवन प्लस वन टू, तो एट बाई टू यानी कि फोर्थ, फोर्थ नंबर है वन टू थ्री फोर्थ, इस तरह से सोल्व करना है। तो क्वेश्चन में भी हम इस तरह से ही करेंगे। तो n plus one by two, अब एन हमारे पास क्या है, फिफ्टीन, तो fifteen plus one by two. और इसमें मैं पिछली वीडियो में बताया था, मैंने टी एच लिखना है। टी एच का मीनिंग क्या होता है, जैसे सेवन्थ एट्थ इस तरह से।
आप इसमें अगर हम करें तो सिक्सटीन बाय टू और इसको अगर कैंसिल करते हैं तो एट्थ आएगा, एट्थ। तो यानी कि हमारा जो मीडियन है वो एट्थ टर्म है। अब एट्थ टर्म हमें जो है असेंडिंग ऑर्डर में जो लिखा है उसमें काउंट करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम देखेंगे असेंडिंग ऑर्डर वाले जो टर्म है उनको हमें देखना है। तो one two three four five six seven eight, तो एट पे जो हमारी टर्म है एट नंबर पे वो है फिफ्टी टू। तो हमारा मीडियन जो यहाँ पे हो गया वो हो गया फिफ्टी टू। हाँ, इसके ऐसे भी लिख सकते हैं आप, एट्थ टर्म है ये हमारी, तो फिफ्टी टू हमारा आंसर हो गया। तो स्टूडेंट थर्ड पार्ट में हमें क्या करना है, mode निकालना है। तो अगर हम mode देखें तो mode क्या होता है, तो जैसे कल भी मैंने आपको बताया था, मोस्ट रिपीटेड टर्म, या आप इसको वैसे भी लिख सकते हैं मोस्ट एक्वायर्ड टर्म, यानी कि वह टर्म, वह पद जो सबसे ज़्यादा बार आता है। अब हमें ये असेंडिंग ऑर्डर में जो लिखा है उसमें हमें चेक करना होगा कि सबसे ज़्यादा बार टर्म कौन सी आई है। तो इसमें हम जो हमने टेबल बनाई थी इसमें देख सकते हैं थर्टी नाइन और फोर्टी, तो आप देख सकते हैं फोर्टी टू टाइम्स है। इसके अलावा forty, forty two, forty six, forty eight और फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू देखिए one two three four, forty two, sorry fifty two जो है सबसे ज़्यादा बार है, यानी कि फोर टाइम रिपीट हुआ है। इसके अलावा कोई भी और नंबर इतना रिपीट नहीं है। तो हमारा आंसर क्या होगा, फिफ्टी टू। तो यहाँ हम आंसर लिख सकते हैं फिफ्टी टू। तो ये क्या है, कितनी बार, फोर टाइम, तो इसको लिखेंगे हम फोर टाइम, तो फोर टाइम रिपीट्स हुआ है। तो ये हमारा mode हो गया। तो mode को हम किस तरह से निकालते हैं, मोस्ट रिपीटेड टर्म या फिर मोस्ट एक्वायर्ड टर्म। तो वो हमें टेबल जो असेंडिंग ऑर्डर में अपने terms बनाए उसमें से देख के उसको लिख सकते हैं। तो फिफ्टी टू हमारा आंसर है। तो चलिए स्टूडेंट आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ आपके साथ अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय।